नमस्कार, मैं dr zarna Patel प्राकृतिक चिकित्सक हूँ और new diet system की मोटिवेशनल स्पीकर हूँ। आप सभी हमारा परिवार हो, हमारी वीडियो देखते हो, लाइक करते हो, कमेंट करते हो, शेयर करते हो, सब्सक्राइब करते हो। आप सभी के चरणों में मेरा शत शत प्रणाम है। आज हमारे साथ मीटिंग पे उपस्थित है पुणे से रजनी जी को, जिनको पिछले 10 साल से new diet system का अनुभव है और इनकी हमने पहले भी वीडियो बनाई है और आगे ये जो है वो डाइट के साथ साथ में योग और मेडिटेशन के ऊपर बहुत ही अच्छा काम कर रहे हैं। उनकी अलग चैनल भी है, उनके बहुत सारे स्टूडेंट्स भी है। तो ये क्या क्या जानकारी देते हैं, तो मुझे भी सिस्टम के साथ बहुत सारे लोग ऐसे पूछते हैं कि क्या योग करना चाहिए, एक्सरसाइज करनी चाहिए, जिम में जाना चाहिए, मेडिटेशन करना चाहिए। तो आज ऐसे ही एक्सपर्ट के साथ हम आए हैं कि रजनी जी को हम पूछना चाहेंगे कि मेडिटेशन से क्या क्या लाभ होते हैं, मेडिटेशन किसको करना चाहिए, कब करना चाहिए, कितना करना चाहिए और उससे क्या क्या लाभ होते हैं, वो पूरा का पूरा डिटेल हम आज उनसे जानना चाहेंगे। तो रजनी जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है, कैसे हो आप?
नमस्कार, thank you जी।
जी
बहुत अच्छे हैं हम भी।
हाँ जी। तो बताइए आपकी मेडिटेशन की जर्नी कैसी रही और उससे क्या क्या लाभ होते हैं और मेडिटेशन करना चाहिए नहीं करना चाहिए, क्या बताओगे आप?
जी। मेडिटेशन हर एक को करना चाहिए, ऐसा कोई इसमें बाउंड्रीज नहीं है कि ये बच्चे से लेके बूढ़े तक कर सकते हैं।
जी
और ये आज का मैं कुछ नया ऐसा ज्ञान नहीं दे रही हूँ, हमारे पुराने हर ग्रंथों में आप देखोगे भक्त प्रहलाद, ध्रुव, ये सब बचपन से आध्यात्म में थे और मेडिटेशन में थे, और उन्होंने क्या अपने जीवन में कर दिखाया है ये सबको पता है। हमारे ग्रंथों में इन सब के बड़े-बड़े उल्लेख हैं। और आज भी हम ध्रुव तारा देख के हम मानते हैं, प्रहलाद जी के नाम पे होली का हम फेस्टिवल मनाते हैं। तो ये जो उदाहरण थे ये हमें सिखाते थे तभी भी कि आध्यात्म और आप जो ब्रह्मांड आपके भीतर है उसके अगर आप अध्ययन करोगे तो दुनिया की सबसे बड़ी लेबोरेटरी आप खुद हो। खुद का अध्ययन कीजिए तो आपको दुनिया का, संसार का हर ज्ञान आपको खुद ब खुद आ जाएगा। और ये हमारे ऋषि मुनि भी यही करते थे। जो मेडिसिन, धन्वंतरी मेडिसिन हम यूज करते हैं आयुर्वेद की, उसका भी अगर आप पढ़ेंगे तो हमारे धन्वंतरी ऋषि जी थे, वो ध्यान मग्न बैठते थे और ध्यान में उन्हें खुद औषधियां विजन में आती थी और उन्हें बताती थी कि इन औषधियों का मिलन से ये दवाई बनती है और ये रोग में वो उपचार में उपयोग होती है। यानी कि आपकी जो टैलेंट होती है, ज्ञान होता है, वो अनलॉक हो जाता है मेडिटेशन से। आप जिस फील्ड में हो या आप जिस लायक हो, आपके अंदर जिस टाइप का ज्ञान छुपा है वो ध्यान से खुल जाता है। और इसीलिए बचपन से कहा जाता है कि बच्चों के पास वो समय का खजाना है कि यदि अगर वो ध्यान शुरू कर देते हैं बचपन से, तो कहा जाता है कि 12 वर्ष के अभ्यास से अपने आप आपके चक्रास एक्टिवेट हो जाते हैं, आपके अंदर की तीव्र जो बोलते हैं ना छुपी हुई ज्ञान होते हैं वो खुल जाते हैं। तो ये सब आपको मिलते हैं बेनिफिट्स, पर कभी भी देर नहीं होती। यदि आज भी आप 50 के हो या 60 के हो या जो भी आपकी उम्र है, यदि आप आज भी शुरू करना चाहते हैं ध्यान तो जरूर से कर सकते हैं। अब आती हूँ मैं मेरे जीवन में ध्यान कैसे आया। 2005 नवंबर दिसंबर का समय था जब मैं कहीं जा रही थी और रास्ते में मैंने कहीं होर्डिंग्स देखी थी और उसमें समर्पण मेडिटेशन की होर्डिंग्स थी और अंदर से ही आवाज आई कि मुझे यहाँ जाना है। तो उस समय मुझे पता नहीं था कि ये कौन है, किसका होर्डिंग है, क्योंकि मैं रास्ते में जाते जाते इतना कुछ पढ़ नहीं पाई थी। तो उस समय मुझे बस ये तीव्र इच्छा आ गई। कुछ समय मैंने घर पे बात की, मेरे सास ससुर से बात की, मेरे हस्बैंड से बात की। फिर उन्होंने मुझे बहुत सपोर्ट किया कि नहीं, तुम्हें मन हुआ है, इच्छा हुई है तो तुम जाओ। और उस समय मेरी बेटी सिर्फ 4 साल की थी। तो यहाँ पूछने का प्रश्न यही था कि मेरी बच्ची छोटी है तो मैं इस ध्यान में जाऊं कि नहीं जाऊं। तो मैं जब गई तो वहां मुझे पता चला कि ये निःशुल्क है और 8 दिन का ये ध्यान का शिविर है, जहां आपको 6 से रात को 10 बजे तक शिविर लगेगी। उस शिविर में आपको आना है। तो ये समय भी ज्यादा लंबा था, इसलिए भी सबकी अनुमति घर पे मुझे लेनी पड़ी थी। और यहाँ मेरी सास ने बहुत मुझे सपोर्ट किया था कि उन्होंने खुद वो समय निकाल के मेरे साथ चलती थी, मेरी बेटी को वहां पे दिक्कत ना हो इसलिए वो खुद बैठती थी कि मैं ध्यान कर पाऊं। तो उसके लिए मैं अपने सास ससुर की आभारी हूँ जिन्होंने मुझे ये सपोर्ट किया। सबको ये शायद माहौल नहीं मिलता है, तो वो मुझे मिला और मैंने उस समय ध्यान शुरू किया। तो लक ये था कि मेरी सास ने भी अनजाने में किया, मेरी बेटी ने भी किया और मैंने भी किया। तो मेरी बेटी को उस समय शरीर पे ओड़ी जैसा, मतलब कहते हैं ना दाने दाने जैसा, चिकन पॉक्स जैसा निकलने लगा। तो मुझे थोड़ा सा भय लगा कि ये कैसे हो गया कि अभी तक तो मेरी बेटी को ऐसा कुछ भी नहीं था और ध्यान में ये शिविर आने के बाद ये हुआ। तो वहां पे मैंने वॉलेंटियर्स को पूछा तो मुझे पता चला कि ये हमारे शरीर के अंदर की जो गंदगी होती है, जैसे हम मल मूत्र त्याग करते हैं, वैसे ही मेडिटेशन एक प्रक्रिया है आपके इंटरनल क्लीनिंग की। हर एक की क्लीनिंग अलग-अलग तरीके से होती है। तो मेरी बच्ची की क्लीनिंग उस समय उस प्रकार से हो रही थी। तो यहाँ मेरा नेक्स्ट क्वेश्चन ये था कि बच्चों में कैसा टॉक्सिन्स और बच्चे कैसे, मतलब बच्चों के भाव तो बहुत कोमल होते हैं, इनोसेंट होते हैं। तो वहां पे भी मुझे उन्होंने जवाब दिया कि देखो, हर आत्मा जो शरीर भाव में आती है उसके कुछ ना कुछ पूर्व संचित कर्म होते हैं, पूर्व यादें होती हैं जो उनमें होती हैं।
होती है।
और बच्चा भी जब से बॉर्न होता है तब से उसकी याद की प्रक्रिया, मेमोरी भरना, उसकी कोरी प्लेट जो होती है वो भरना शुरू हो जाती है। तो उनकी भी जो प्रतिक्रिया होती हुई है दबी हुई, वो निकलती है कोई ना कोई भाव में। तो उन्होंने वहीं का फिर मुझे मेडिटेशन में सिखाया कि जो आप पानी पीते हैं उस पानी की गुणवत्ता आप बढ़ा सकते हैं। तो उन्होंने तब पानी का साइंस समझाया था कि पानी सबसे ज्यादा मेमोरी कैच करता है, यानी कि अगर आपने बुरा शब्द मुंह से निकाला और पानी का मटका आपके घर में उसी समय खुला है या घड़ा है, तो वो जो शब्द आपने बोले हैं नेगेटिव शब्द, वो पानी तुरंत पकड़ लेता है और उसके क्रिस्टल्स मेमोरी चेंज हो जाती है। और वो पानी जब आप सब लोग पीते हैं, घर के सब मेंबर्स पीते हैं, तो जाने अनजाने उन्होंने नेगेटिव ऊर्जा को ग्रहण किया है और वो फिर निकलती है गुस्से में, चिड़चिड़े में। तब हमें उसका साइंस पता नहीं चलता है कि आजकल सब लोग इतना गुस्सा घर में क्यों कर रहे हैं, घर में इतनी अशांति क्यों है। तो ये बहुत डीप साइंस तब मुझे समझाया गया, तो मुझे उसकी गहराई समझ में आई। और वो अमृत उन्होंने वहां पे जो रखा था पानी को, मेडिटेशन के टाइम पे या भजन गाते हुए या धुन करते हुए यदि आप जल को रखते हैं और उस जल में उस शब्दों का, उस मेडिटेशन का वाइब्रेशंस जब जाता है तो पानी की गुणवत्ता बहुत पॉजिटिव हो जाती है और वो पानी अमृत बन जाता है।
जी।
और वो अगर सब ग्रहण करते हैं तो धीरे धीरे उनकी स्वभाव में बदलाव आना, सोच में स्पष्टता आना शुरू हो जाता है।
जी।
तो ये जब मुझे समझ में आया और उन्होंने वो जल मुझे दिया और कहा कि ये आपकी बेटी को पिलाइएगा, उससे उसका ठीक हो जाएगा। और वाकई में 3 दिन में मेरी बेटी ठीक भी हो गई थी, कुछ मुझे मेडिकेशन करनी जरूरत नहीं पड़ी थी। यहाँ से मेरी जर्नी शुरू यूं हुई कि मैंने मन मक्कम कर लिया कि मुझे ध्यान करना है।
चाहे कुछ भी हो जाए। तो वहां से मैंने शुरू किया, जबकि मैं कभी भी ब्रह्म समय पे पहले नहीं उठती थी। यानी कि 3:30 से 5:30 का जो हमारा ब्रह्म समय कहते हैं, अमृत वेला कहते हैं, वो समय मैं कभी उठती नहीं थी। पर जब से मैंने ध्यान का प्रण किया, मैं उस समय से अचूक 3:30-4 बजे उठने लगी, नहा धो के अपने निश्चित समय पे आसन पे बैठने लगी और ध्यान करने लगी। जैसा मुझे बताया गया था वैसा मैं करने लगी। जैसे जैसे मेरा समय बीतता गया, 3.5 वर्ष तक एक ही ख्याल मन में आता है कि ध्यान करने से फायदा क्या, कुछ होता तो नहीं है ना, तो पैसे आ रहे हैं ना तो कुछ बढ़ रहा है। यानी मेरी सोच उस समय वैसी थी, तो वैसे मुझे विचार आने लगे थे। पर प्रकृति मेहरबान थी मुझ पे, मैंने कभी उसको छोड़ा नहीं, शक बहुत किया पर छोड़ा नहीं। 3.5 वर्ष के बाद मैंने अद्भुत बदलाव खुद में देखे। ऐसे ऐसे बदलाव कि जो रिश्तों से मैं खटाश पकड़ के बैठती थी और मेरे अंदर उतरता था तो वो मुझे बीमारी में कन्वर्ट होता। क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि कई सोच आप सबको नहीं बता पाते हो कि आपकी मुझे ये चीज बुरी लगी या आपका ये व्यवहार मुझे बुरा लगा, तो वो अंदर दबता था। तो वो दबा हुआ जो व्यवहार था वो धीरे धीरे जमा होके बीमारी में परिवर्तित होता था। ये भी मुझे तब पता चला कि ये सब होता है। परंतु 3.5 वर्ष के बाद मैंने खुद में इतना बदलाव पाया कि मेरी सोच पे अवेयरनेस मुझे आ गई कि मैं क्या सोचती हूँ, कितना समय मेरा नेगेटिव थॉट्स में जा रहा है और कितना हम पैसों के बारे में सोचते हैं। ये सब मुझे एनालाइज होने लगा। बिना कोई जजमेंट के मैं खुद को देखने लगी कि मेरे विचार ऐसे ऐसे दिशा में जा रहे हैं। ये 3.5 वर्ष के बाद पहला बदलाव मैंने ये देखा। फिर जैसे 2014 आया तो मेरे जीवन में अद्भुत मिरेकल आया। छोटे मोटे मिरेकल्स बहुत आ रहे थे, लेकिन सबसे बड़ा मिरेकल 2014 में आया जब मैंने अपने मेडिटेशन में ही अपने 6 जन्म देखे, जिसे कहते हैं PLR, आज के समय में PLR कहते हैं, पास्ट लाइफ रिग्रेशन। लोग ये थेरेपी कराने जाते हैं पैसे देके या किसी और चिकित्सक के पास जाते हैं इसे कराने के लिए कि मेरे पूर्व जन्म में मैंने ऐसी क्या गलती की थी जहां पे मैं आज रुक गई हूँ। ऐसा जानने के लिए लोग जाते हैं, घटनाओं को एनालाइज करने के लिए पास्ट लाइफ रिग्रेशन थेरेपी कराने जाते हैं। पर मेरे केस में बिना मांगे मुझे वो थेरेपी अपने आप ध्यान में हुई और उन 6 जन्मों के दौरान मुझे समझ में आई मेरी गलती कि मैंने कैसे अपने अहंकार को हर जन्म में पोषण दिया था, कभी अहंकार को समझा नहीं था। उसके कारण मैंने बहुत से मेरे आसपास के रिश्तों को दुखी किया हुआ था, खुद दुखी हुई थी। ये मुझे तब पता चला था।
जो उस समय डाइजेशन नहीं हो रहा था कि ऐसा होता है क्या, डाउट होता था कि ये वाकई में मैंने देखा और वाकई में मुझे ये लेसन सीखने को मिला। लेकिन जैसे जैसे उस लेसन पे मैं चलती गई और खुद की अवेयरनेस बढ़ाती गई, तो आज के दौर में मैं कह पाती हूँ, देखिए अहंकार लुप्त तो नहीं होता है, हर एनर्जी ट्रांसफॉर्म हो सकती है लेकिन डिसॉल्व नहीं हो सकती है, चाहे वो गुस्से की हो, अहंकार की हो या कोई भी हमारी ऊर्जा हो। ऊर्जा सिर्फ और सिर्फ परिवर्तित की जा सकती है, डाइवर्ट की जा सकती है। तो अवेयरनेस के कारण मैंने उस अहंकार की ऊर्जा को समझा और डाइवर्ट करना शुरू किया। यानी कि जब भी किसी के बारे में अहंकार उठता था या मेरे अहंकार के कारण मुझे ऐसा लगता था कि मैं कहीं कुछ गलत कर रही हूँ, तो मैं भाव से अपने आप को माफ करती थी और सामने वाले को माफ करती थी। यानी यहाँ ये प्रक्रिया नहीं थी कि आपको किसी के हाथ पैर जाके जोड़ने थे और उनसे माफी मांगनी थी।
जी
हो सके तो वो भी अच्छा ही है अगर आप वो लेवल पे हो तो, लेकिन उस लेवल पे अगर आप नहीं हो और आपका भाव शुद्ध हो चुका है तो आप ध्यान में उन सब लोगों को माफ कीजिए, उन सब इंसिडेंट्स को माफ कीजिए जो आपसे अनजाने में घटित हो चुके हैं।
जी
तो जैसे जैसे मैंने ये करना शुरू किया, मैंने देखा मेरे मन की शांति बढ़ती गई, उससे मेरे विचारों की स्पष्टता, दृढ़ता बढ़ती गई कि मुझे ये मार्ग नहीं छोड़ना है, क्योंकि मेरी अंदर से आवाज आती थी कि तुम सही मार्ग पे हो, सही जगह टिक जाओ, ऐसे अंदर से ही मैसेज आते थे। तो उस मैसेज से ही मैं चलने लगी थी और उसी मैसेज से मुझे योग का मैसेज 2014 12 से 14 में मिला था। उसी मैसेज से मैं हेल्थ मेरी इम्प्रूव हुई। तो यानी कि ये समझ में आ गया कि यदि आप ध्यान करते हैं और उसमें डिसिप्लिन के साथ करते हैं तो अंदर से आपको राइट गाइडेंस और राइट मैसेज मिलता ही है, जो पहले भी था, लेकिन पहले आपका तार का कनेक्शन नहीं हुआ था, बाहर आप ज्यादा देख रहे थे, तो आपके अंदर क्या चल रहा है, अंदर की लेबोरेटरी में क्या हो रहा है केमिकल, वो नहीं पता चल रहा था। ध्यान करने से वो पता चलने लगा कि मेरा भाव कब बदल रहा है। जैसे ही अनचाहा व्यक्ति सामने आता है जिससे आपको बहुत चिढ़ है या तकलीफ है, तुरंत आपके भाव आपको बता देंगे कि देखो तुम्हारे हाव भाव बदल रहे हैं, अंदर से तुम्हारे विचार बदल रहे हैं। वो व्यक्ति आया है, तुम्हें नहीं पसंद है तो तुम्हारा अंदर दोष है, उसके में कोई दोष नहीं है।
जी।
ये जैसे जैसे मैं अपना समझने लगी तो अपने आप को बहुत बहुत अलग लेवल पे जाने लगी कि ये मुझे सीखना भी था और प्रैक्टिस भी करना था, और जैसे जैसे मैं करती गई उससे मुझे क्लैरिटी और भी आती गई। और यहाँ पे ये भी समझ में आया कि देखिए हर जीवन में, सबके जीवन में ऐसे रिश्ते होते हैं जो शायद आपके लिए कंफर्टेबल ना हो, आपको डिफरेंस ऑफ ओपिनियन होता हो, लेकिन उसका मतलब ये नहीं है कि उस आत्मा को जीने का हक नहीं है या उस आत्मा का आपके मुताबिक चलना हो जाए, ऐसा नहीं होता है। आपको ही आपके सॉल्यूशंस निकालने होते हैं, उन व्यक्तियों को एक्सेप्ट करना पड़ता है क्योंकि वो आपके जीवन में कोई ना कोई लेसन और कोई ना कोई मैसेज लेके आए हैं, आपको कुछ सिखाने के लिए आए हैं। तो जैसे आप इस चीज को समझ जाते हैं तो आपका भाव बदल जाता है। फिर चाहे आप प्रैक्टिकली उन लोगों के साथ बात करें ना करें, डज not matter, आप उनके साथ रिश्ते में हैं नहीं है, डज not matter. Matter ये करता है कि अंदर की आपकी प्रतिक्रिया उनके प्रति कैसे स्थिर हो गई है। गुस्सा उनके लिए नहीं आने लगा है, प्यार और करुणा, लव एंड कंपैशन जागने लगता है। और यही मानव का उद्देश्य है। सब लोग कहते हैं कि मेरा पर्पस क्या है, पर्पस क्या है इस दुनिया में आने का। देखिए, हर मानव का पर्पस सिर्फ और सिर्फ प्यार और करुणा ही होता है। कोई भी ऐसा ना जानवर देखेंगे, ना आप कोई ऐसा प्राणी देखेंगे, ना कोई ऐसा इंसान देखेंगे जिसे प्यार पसंद ना हो। सबको प्यार पसंद है, यानी कि प्यार आपकी भाषा है, आत्मा की भाषा है। यदि आपने वो सीख लिया है कि चलो मेरे अंदर से उनके लिए भाव गलत नहीं निकलने चाहिए, ये मेरी प्रैक्टिस है, तो जब आप वो प्रैक्टिस करने लगते हो तो आपके प्यार की लेवल बढ़ने लगती है, यानी कि ऑरा की शुद्धि होती है, ऑरा का दायरा बढ़ता है। ऑरा यानी कि आपकी आउटर बॉडी की एक लेयर होती है जो आपको आने वाली बीमारी पहले ऑरा में आती है, आने वाली सोच पहले ऑरा में आती है, फिर आपके मस्तिष्क में आती है और फिर वो बीमारी आपके शरीर में आती है। यानी कि मेडिटेशन ये भी सिखाता है कि यदि आप कोई बीमारी दूर करना चाहते हो तो ऑरा में ही उसको रोक के क्लीन कर सकते हो। यानी किसी को अगर कुंडली में ऐसा मानते हो और किसी ने बताया कि आपको तो बहुत बड़ी कोई एक्सीडेंट होने वाली है, कोई बहुत बड़ी बीमारी आने वाली है, पर यदि आप मेडिटेशन करते हो और आपकी शुद्धि भाव से करते हो, यहाँ पे भाव बहुत महत्वपूर्ण है क्योंकि मैकेनिज्म की तरह सिर्फ बैठना है, करना है, उठना है, अगर करते जाओगे तो लाभ नहीं होता है। भाव से जुड़ना है अपने आप को तो आपके ऑरा के जो क्लींजिंग होती है वो होती है, और वो एक्सीडेंट जो लिखा हुआ था वो टल जाता है, वो बीमारी जो आने वाली थी डॉक्टरों के मुताबिक वो भी नहीं आती है।
और ये होके ही रहता है।
जी।
इसके पहले भी मैं बता चुकी हूँ।
हाँ जी रजनी जी, मैं ये एक बात पूछना चाहूंगी, आपने बहुत ही अच्छा समझाया कि आप और आगे बताइए कि मेडिटेशन कितने आवर्स का करना चाहिए और मेडिटेशन जब करते हैं तब क्या-क्या ध्यान रखना है, क्योंकि हमारे जो बेसिक जो इंसान है कि जिसको पता ही नहीं है कि मेडिटेशन कब करना है, कितना करना है और मेडिटेशन के वक्त क्या-क्या करना है हमें, तो वो भी थोड़ा सा बता दीजिए।
जी, मैं यहाँ ये कहूँगी कि देखिए, शुरू-शुरू में अगर आपको कोई मेडिटेशन का ज्ञान ही नहीं है तो इसमें बहुत सारे मेडिटेशन के मेथड्स आपको आजकल मिल जाएंगे और कई सारे ऐसे विज्ञापन आपको मिलेंगे कि आप डीएनए हीलिंग कीजिए, रेकी कीजिए, ये मेडिटेशन कीजिए, तो इस प्रकार के बहुत से आपको आएंगे। लेकिन देखिए, जिसका अनुभव नहीं है मेडिटेशन में और वो अगर गलत मेडिटेशन चुनाव कर लेता है और यदि उनके जीवन में कोई अच्छा प्रभाव की जगह ऐसे हो जाता है कि उन्होंने बहुत सारे पैसे ऐंठ लिए या उनको एक बुरा अनुभव आ गया, तो आपका मेडिटेशन के प्रति की श्रद्धा कम हो जाएगी और विश्वास नहीं बैठेगा। तो यहाँ मैं पहले से सबको यही बोलूंगी कि ऑथेंटिक मेडिटेशन कीजिए, जहाँ बिना मूल्य आपको मेडिटेशन सिखाया जाता है, यानी कि विपश्यना आपको बिना मूल्य, आप कहीं भी रजिस्ट्रेशन करा के 10 दिन के लिए उस स्थान पे निवास करने के लिए चले जाते हैं और वहां पे आपको खाना पीना रहना सब कुछ उनकी तरफ से होता है। यदि आप 10वें दिन वो आपको कहते हैं कि आपकी इच्छा से कुछ अगर आपको योगदान देना है तो आप दे सकते हैं, और ये उचित भी है क्योंकि आपको हमेशा मुक्त होना चाहिए। कोई भी चीज किसी की मुफ्त लेने से अच्छा है कि आप उस चीज से मुक्त हो जाए, चाहे फिर आप 100 रुपए दे दें या आप 1000 दें, ये आपकी मर्जी है। तो उस समय वो आप देख के उसके ऋण से मुक्त हो जाते हैं और वहां पे आपको ऑथेंटिक बुद्ध भगवान के द्वारा जो मेडिटेशन दिया गया है वो ही मेडिटेशन वो लोग सिखाते हैं।
जी। जी।
दूसरा है क्रिया योग, जो महाबाबा अवतार कहते हैं 2000 2500 से वो आज तक जीवित हैं। जब तक हमारा ये युग नहीं बदलेगा, कल्याणकारी युग नहीं आएगा, तब तक हमारे महाबाबा अवतार अपना शरीर त्यागेंगे नहीं, यानी कि जीवन त्यागेंगे नहीं।
जी।
तो वो क्रिया योग वहां पे कराते हैं, उनके भी सेंटर्स हैं, वहां पे कुछ थोड़ा बहुत मूल्य लिया जाता है। आपके 2 या 3 दिन का जो सिखाने का उनका प्रोसेस है उसकी कोई मूल्य नहीं है। सिर्फ जो सेंटर पे जहाँ पे उन्होंने ऑर्गेनाइज किया होता है उस ऑर्गेनाइजेशन के लिए थोड़ा बहुत होता है, और वो भी मेरे हिसाब से 500 से 1000 के बीच में ही होता है, उससे ज्यादा नहीं होता है।
जी। हाँ।
और ये भी अगेन आपके लिए प्लस पॉइंट है कि आप ऋण से मुक्त हो जाते हो।
जी।
और तीसरा है समर्पण मेडिटेशन, जहाँ पे चक्रों का मेडिटेशन किया जाता है, जहाँ मैंने सीखा था सहस्रार चक्र का ध्यान, और वो ध्यान चक्रों का है, वो सांसों का नहीं है। विपश्यना और क्रिया योग सांसों का ध्यान है।
जी, आपने विपश्यना का अनुभव, आपने विपश्यना का अनुभव किया है?
और पीएमसी भी जी, मैंने विपश्यना का किया है, ओम शांति का किया है, समर्पण का किया है, क्रिया योग का अभी मेरा हो रहा है। और ये ध्यान जब मैंने सब किए तो मुझे समझ में आया कि ऑथेंटिक ध्यान वाकई में बहुत कारगर होते हैं।
ओके।
क्यों, और सीखने का मतलब भी ये था कि मुझे जब मैं योग में थी तो मेरे लिए बहुत महत्वपूर्ण हो गया था कि किसी को राइट गाइडेंस हमें देना चाहिए। तो जब तक मेरा खुद का उस चीज का अनुभव नहीं है तो किसी को हम गाइड कैसे कर सकते हैं, इसलिए।
जी
और शायद मेरे प्रारब्ध में भी लिखा था कि मैं इतने अलग-अलग ध्यान में जाऊंगी, तो गई थी।
जी
और आज मैं सबको ये कहती हूँ, सांसों का ध्यान और चक्रों का ध्यान ऑथेंटिक ही है। बाकी जो आप देखते हैं डीएनए हीलिंग, रेकी हीलिंग, आपकी पीएलआर यानी कि पास्ट लाइफ रिग्रेशन, ये सब एक छोटे-छोटे बोलते हैं ना टूल्स हैं, ये एक मार्ग नहीं है, सिर्फ टूल्स हैं। तो वो आपको लुभावने वाले खिलौने जैसे हैं, ना कि ऑथेंटिक योग या मेडिटेशन है।
जी
तो आपको ऑथेंटिक मेडिटेशन के लिए ही सही चुनाव करें तो आगे आपकी प्रगति निश्चिंत होती।
जी। तो आपने जो आप रेगुलर ये कर रहे हो, सुबह में 3 बजे 3:30 बजे उठ के करते हो, तो फिर आपको वो वहां पे सिखाया गया होगा। हमें कोई अनुभव नहीं है मेडिटेशन का, हमने खाली वीडियो में सुना है या यूट्यूब पे देखा है मेडिटेशन का, लेकिन आपने खुद ने किया है, तो फिर आप में क्या-क्या फायदा हुआ, क्या-क्या बदलाव आया, आपका अनुभव क्या कहता है कि मेडिटेशन से क्या फायदा हुआ?
जी, और मैंने 2005 में जैसे मैंने बताया शुरू किया था, 3.5 साल तक तो कोई प्रभाव ऐसा मुझे दिखा नहीं था, क्योंकि एक्सपेक्टेशंस हाई थी और गलत थी। एक्सपेक्टेशंस हाई यूं थी कि ये भी मिल जाना चाहिए, वो भी मिल जाना चाहिए, ऐसा भी हो जाना चाहिए, वैसा, लाइक हम कहते हैं ना जादू की छड़ी हो जानी चाहिए, वैसी उम्मीदें थी।
जी जी
और दूसरी गलत उम्मीदें ये थी कि तुरंत पैसे आ जाने चाहिए, तुरंत डिग्री ले लेनी चाहिए, तुरंत सब कुछ हो जाना चाहिए, तो उम्मीदें भी गलत थी।
जी
तो वो सब मुझे धीरे-धीरे रहने से समझ में आया कि ध्यान कोई मांगने की चीज नहीं होती है, ध्यान एक घटित घटना होती है।
जी जी
यानी कि जो आप प्रैक्टिस कर रहे हो वो सिर्फ और सिर्फ ध्यान में जाने का आप एक टेक्निक अपना रहे हो, लेकिन वो ध्यान नहीं है, वो सिर्फ एक टेक्निक आप प्रैक्टिस कर रहे हो कि मैंने ये टेक्निक की है, लेकिन ध्यान घटित हुआ नहीं हुआ ये अपने आप तय होता है, आपकी बॉडी अलाइनमेंट के हिसाब से और आपके कुदरत के साथ के कैसा कनेक्शन बना है उसके हिसाब से ध्यान घटित हो जाता है। यानी कि ध्यान हैपनिंग है, it is not कि आपने बटन दबाया और हो गया, लेकिन इसका नियमित रूप से टेक्निक करना वो आपका काम है। जैसे जैसे आप टेक्निक करते जाओगे वैसे वैसे आपके अंदर के ब्लॉकेजेस शुद्ध होते जाएंगे, खुलते जाएंगे, और वैसे वैसे आपका शरीर अलाइनमेंट में आने लगेगा। शुरू शुरू में शरीर बहुत मुझे भी दिक्कत देता था, यानी कि मुझे भी लाइक उबासी आना, बार बार आंख खुल जाना, बॉडी में कहीं ना कहीं खुजलाहट आ जाना या छींक आ जाना या खांसी आ जाना। तो शुरू शुरू में शरीर ही आपका अवरोध बनता था, मेरा भी बनता है। तो वो मेरा शरीर शुरू शुरू में अवरोध करता था। उसके बाद जैसे जैसे करती गई तो शरीर थोड़ा काबू में आया, तो मन चंचल है तो मन भटक जाता था कि मैं गैस पे ये छोड़ के आई होंगी, या मेरे स्कूटर में चाबी तो नहीं रह गई, या मैंने मेरे सास के लिए मुझे ये लेना था और मैं भूल गई। तो मतलब ऐसी ऐसी चीजें मन आपको याद करवाएगा कि वहां से आप उठें और वहां से आप निकले, तो आपका मन भटकाएगा आपको उस ध्यान में बैठने से। लेकिन आप अगर उस मन को सिर्फ दृष्टा बन के देखते हैं और उसको कुछ भी छेड़ते नहीं हैं, तो वो मन भी थक हार के वहीं बैठ जाता है, क्योंकि समझ गया मन के ये नहीं भटक रहे हैं।
जी।
तो ये अवरोध भी आया था मुझे। उसके बाद आए थे विचारों के भौचाल। जब भी आप शांत बैठते हो तो नॉर्मल से ज्यादा विचार उसी समय आपके आ जाते हैं, और मेरे भी उसी समय भूचाल आ जाते थे विचारों के। 10-10 साल पहले किसी ने अगर कोई इंसल्ट की हो, या 10 साल पहले किसी ने कुछ पैसे ज्यादा ले लिए हो, ऐसी ऐसी घटनाएं याद आती थी जो बिल्कुल भी उस समय के लिए इम्पोर्टेंट नहीं होती थी, लेकिन वो आते थे। तो जैसे जैसे दृष्टा बन के इन विचारों को भी सिर्फ हम देखते रहते थे, देखते रहते थे, और अपने माइंड को और शरीर को हिलाते नहीं थे कि बस यहाँ बैठना है मतलब बैठना है, वो एक टेक्निक है। तो वो वहां पे हम बैठते थे तो धीरे धीरे देखा कि जो 1 मिनट में पहले 100 विचार आते थे, तो प्रैक्टिस करते करते वो 1 मिनट में विचार 10 में परिवर्तित हो गए, यानी कि 90 विचार हमारे और कम हो गए।
जी।
तो ऐसे करते करते अभ्यास बढ़ता गया, और उसका सबसे ज्यादा प्रभाव ये हुआ कि जो अनचाहे मतलब जो सोचे नहीं थे वैसे वैसे जीवन में घटनाएं होने लगी। यानी कि योग मैंने जीवन में कभी नहीं सोचा था कि मैं योग के मार्ग पे जाऊंगी। इतनी मॉडर्न थिंकिंग थी कि फॉरेन जैसे खाना चाहिए, पिज्जा बर्गर लाइफस्टाइल है, ब्रांडेड कपड़ा पहनना लाइफस्टाइल है। ये पूरी पूरी सोच बदल गई, और पूरी सोच बदलने के साथ साथ सामने ऐसी चीजें आने भी लगी। योग आया, योग के बाद ऐसा आप जैसे लोग डाइट हमारे जीवन में लाए, आध्यात्मिक लोग बहुत जीवन में बढ़ गए।
मतलब जो कहते हैं रियल, पहले हम मानते थे कि ये मेरी बेस्ट फ्रेंड है और या ये रिश्ते मेरे कभी टूटेंगे नहीं, वो सब लुप्त हो गए, नए रिश्ते बन गए। और नए रिश्ते ऐसे कि जो मुझे उस मार्ग पे लेके जा रहे थे जिस मार्ग पे मैंने शुरू किया था मेडिटेशन में चलना, तो उसके सपोर्टिव रिश्ते बन गए और जो थे वो छूट गए।
जी
तो जो छूटे, पहले अफसोस होता था कि मैं कहीं गलत तो नहीं कर रही हूँ कि ऐसे रिश्ते छूट रहे हैं, बेस्ट फ्रेंड्स छूट रहे हैं। तो वहां पे धीरे धीरे पता चलता है कि आध्यात्म का मार्ग तो अकेले का मार्ग है। यदि आप ऐसे रिश्तों को पकड़ के बैठोगे, अटैचमेंट लेके बैठोगे, तो आप कभी मुक्त हो ही नहीं सकते हैं। दूसरा कि जिसका जीवन में जितना कार्य होता है वो कार्य करके वो इंसान आपके जीवन से अपने आप कट हो जाता है या फिर आप उनसे कट हो जाते हो।
जी,
तो ये दोनों में से बात तो एक ही निकलती है कि वो रिश्ते का अब कोई रोल हमारे जीवन में नहीं।
अंत आ गया। जी
बस ये मेरे अनुभव थे।
जी, तो मेडिटेशन के साथ साथ में मैं ये कहना चाहूंगी कि अगर हमें शांति से बैठना है, स्थिर बैठना है, हमारे दिमाग के ऊपर कंट्रोल करना है, तो आपने जो ये सिस्टम के साथ साथ में new diet system को फॉलो किया, क्योंकि अगर हम 4 टाइम खाएंगे तो शांति से बैठ नहीं पाएंगे। अगर हम 4 टाइम गलत भोजन खाते हैं तो हमारा दिमाग स्थिर नहीं रहता है। हमें एक जगह पे बैठना है तो खुजली आएगी या उठने का मन होगा या पानी पीने का मन होगा, हलक डुलक कुछ ना कुछ चलता रहता है। लेकिन मेरा ऐसा मानना है कि मेडिटेशन जब हम करते हैं और हमने सिर्फ रॉ फूड खाया है तो भी हमारे दिमाग बिल्कुल शांत रहता है, अच्छी सोच आती है, अच्छे विचार आते हैं। हमें कहीं पे उठने का, जाने का, कहीं आने जाने का भी मन नहीं होता है। कहीं फूड से भी ये प्रभाव होता है कि गलत सोच जो है, नेगेटिव थॉट्स जो है वो जो चले जाते हैं। आपके जैसा ही हमें भी अनुभव हुआ है कि जब हम पकाया हुआ भोजन खाते थे तो सेम ऐसे ही सारे सारे प्रॉब्लम्स आते थे, लेकिन हमने जब भोजन चेंज किया तो भोजन के माध्यम से भी आपको जो अनुभव हुआ है वही हुआ है कि हम मेडिटेशन नहीं करते हैं, लेकिन वैसे भी एक ही दिन में 4 घंटे किसी को बैठ के समझा सकते हैं या एक ही दिन में 4 घंटे बैठ के किसी का सुन भी सकते हैं। तो ये भी एक हमारे शरीर में एक ठहराव आ गया। और हमें तो मेडिटेशन का अनुभव नहीं है, ये मैं बार बार कर रही हूँ, इसलिए मैंने आपको ये सारा नॉलेज आपसे इंफॉर्मेशन लिया ये मेडिटेशन क्या होता है। तो हमें तो सिर्फ और सिर्फ ये सिस्टम को फॉलो करते ही बहुत सारा फायदा हुआ है। अब आपसे जुड़ने से भी, मेडिटेशन से भी थोड़ा सा फायदा होगा ऐसा हमें लग रहा है। तो आगे की जानकारी भी हम आपसे लेते रहेंगे। आज तो आपने बहुत अच्छी जानकारी दी और आपने जो अपना अनुभव है, मेडिटेशन आप इतने सालों से कर रहे हो, आपको इतना सारा लाभ हुआ, जो फायदा हुआ, तो ये आपने सब कुछ बताया, तो ये भी लोगों को बहुत अच्छा रहेगा। क्योंकि हमारा ऐसा मानना है कि जिम में जाके 2 घंटे वेस्ट करने से अच्छा है कि मेडिटेशन करके खुद अपने अंदर का सुनो।
मेडिटेशन करके ये ज्यादा से ज्यादा फायदा होता है कि हम क्या है वो हमें पता चलता है। बाकी बाहर की दुनिया में तो यही सारा है कि ब्रांडेड कपड़े और शॉपिंग और होटल्स, मॉल्स, रिसोर्ट, ये सब कुछ चलता है। लेकिन हम जब अंदर का जब पहचानते हैं, जब अंदर का जानते हैं, तो हमें बहुत ही लाभ होता है। तो रजनी जी और कुछ कहना चाहोगे मेडिटेशन के बारे में?
जी, मैं यहाँ पे zarna जी आपकी बातों से बहुत सहमत हूँ कि खाना बहुत मैटर करता है।
जी
देखिए, सात्विक, राजसिक और तामसिक भोजन का उल्लेख आयुर्वेद में भी है, नेचुरोपैथी में भी है और योग में भी है।
जी
उसी प्रकार से मेडिटेशन में भी है। यदि आपका भोजन सात्विक है तो आपकी जर्नी बहुत फास्ट हो जाती है, मतलब आपके बीच में ऑब्स्टिकल्स नहीं आते।
जी
ये वहीं अगर आपका भोजन तामसिक है, यानी कि नॉनवेज खाना, ज्यादा से ज्यादा फास्ट फूड खाना, तो वो अवरोध बन जाता है आपकी साधना में।
जी
और यदि आप अपने इस लक्ष्य पे अडिग हो कि मुझे आगे बढ़ना है मेडिटेशन में, तो भोजन की प्रक्रिया पे जरूर ध्यान दें कि आपका भोजन सात्विक है कि तामसिक है।
जी
जब आप ये तय कर लेते हो कि मुझे सात्विक भोजन लेना है, तो आपकी जर्नी बहुत स्मूथ हो जाती है और मेडिटेशन में आप काफी आगे बढ़ जाते हैं।
जी जी, बहुत अच्छा लगा रजनी जी आपसे बात करके। मेडिटेशन के बारे में हमें बहुत अच्छी जानकारी दी आपने। हमें लगता है कि हमारे वीडियो के माध्यम से और लोगों को भी जो दिमाग में किसी को शांति नहीं है, टेंशन है, क्रोध है, गुस्सा है, ये सारे भाव में भी बहुत फर्क पड़ेगा। आजकल की जो लाइफस्टाइल है वो इतनी भागा दौड़ी वाली है कि सुबह में उठे, खाया ना खाया, क्या खाया वो पता नहीं है, भागते भागते चलते चलते खा लेते हैं लोग और कुछ भी खा लेते हैं और कभी भी सो जाते हैं, कभी भी उठते हैं। तो ये सारी जो सिचुएशन की वजह से लोग जो है वो ज्यादा से ज्यादा स्ट्रेस, डिप्रेशन और माइंड के प्रॉब्लम से ज्यादा से ज्यादा जूझ रहे हैं कि जो साइकियाट्रिस्ट के पास लोगों को ज्यादा से ज्यादा जाना पड़ता है। तो अगर हम मेडिटेशन और ये डाइट ये दोनों को मिक्स करेंगे तो लगता है कि बहुत सारे लोगों को फायदा होगा। और आपने ये 3 टेक्निक भी बताई है कि समर्पण योग है, विपश्यना है, उसमें जाके भी हमें फायदा होता है और वो निःशुल्क में है तो जरूर से एक बार करना चाहिए। चलो चार्ज है तो हम सोचेंगे कि भाई 5,000 10,000 रुपया नहीं खर्च करना है, लेकिन ये निःशुल्क में है तो एक बार सभी को एक बार जाके वहां पे ये करना चाहिए ट्राई, और क्या अनुभव होता है वो हमें फीडबैक दीजिए। और भी कुछ ज्यादा जानकारी चाहिए तो रजनी जी से भी आप संपर्क कर सकते हो, इनकी भी चैनल चल रही है। आपकी चैनल का भी थोड़ा सा बता दीजिए।
जी जी, हमारी स्वयोग नाम से चैनल है जहाँ पे हम योग और ध्यान के बारे में ज्यादा बताते हैं और हमारे सत्संग होते हैं जहाँ पे हम लोगों को विजडम शेयरिंग यानी कि और लोगों के ज्ञान वहां से मिलते हैं। और ध्यान जैसे झरना जी ने इतना अच्छा प्रचार किया है, तो आप सबसे मैं यही अनुरोध करूंगी कि जरूर से ध्यान कीजिए। विपश्यना, क्रिया योग, समर्पण मेडिटेशन और PMC यानी कि पिरामिड मेडिटेशन सेंटर होते हैं। आप इनमें से कोई भी चुनाव कर सकते हैं, सब निःशुल्क हैं। आप अपना आध्यात्मिक जीवन शुरू कीजिए, देर किस बात की है, आपका खजाना आपके साथ ही है।
जी जी, तो और भी कुछ ज्यादा जानकारी चाहिए, अगर स्वस्थ रहना है, डाइट क्या करना है, बीमार नहीं पड़ना है, तो आप हमारा संपर्क कर सकते हो। मेरा फोन नंबर है 9824317955। सुबह में 10 बजे और 12 बजे के बीच में आप मुझे कॉल कर सकते हो। अहमदाबाद के नारायणपुरा में मेरा nds health center है, जहां निःशुल्क में आके आप हमसे मिल सकते हो। अगर आपको मिलना है तो यही नंबर पे व्हाट्सएप पे मैसेज करके अपॉइंटमेंट लेके आप हमसे मिल सकते हो। और अगर आपको कोई ऑर्गेनिक प्रोडक्ट की जरूरत हो या फिर एनिमा पॉट की जरूरत हो तो आप हमारा संपर्क यही वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारी वेबसाइट है, वहां पे भी कर सकते हो या तो फिर व्हाट्सएप से भी कर सकते हो। सदा स्वस्थ रहो, सदा खुश रहो, सदा तंदुरुस्त रहो, सदा हंसते रहो, सदा हंसाते रहो, ऐसी शुभकामनाओं के साथ रजनी जी, आपने अपना कीमती समय दिया, आपने इतनी अच्छी माहिती दी, अपने इंफॉर्मेशन दिया, इन सारे लोगों को इतने अच्छी तरह से आपने गाइड किया, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, आभार, शुक्रिया आपका जी। बहुत ही अच्छा लगा आपसे बात करके।
Jharna ji, thank you Jharna ji.
जी
और मैं सबसे अनुरोध करूंगी झरना जी के कहने पे डाइट और मेडिटेशन और योग जरूर फॉलो करें। और किसी को अगर हमारा संपर्क करना है तो झरना जी से कांटेक्ट कीजिएगा, अपने आप आप हमसे जुड़ जाएंगे। और स्वयोग चैनल यूट्यूब पे है ही। Thank you Jharna ji.
Ji, thank you so much. Okay ji, bye.